Hi everyone, welcome back to my channel. और मेरे चैनल का नाम है varsha Beauty care। आशा करती हूँ दोस्तों कि आप सब अच्छी होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। फ्रेंड्स, जो आज का ये makeup look है ना, मैं ये ब्लैक और गोल्डन कलर की kaftaan के साथ करने जा रही हूँ। जी हाँ, ये मेरे ब्रदर ने मुझे gift किया था जब फेब्रवरी में वो आया था इंग्लैंड से, तो वो मेरे लिए gift में ये लेकर आया था। जी हाँ, ये काफ़ी ज़्यादा मुझे पसंद आया है, लेकिन मैं आपको बताऊं कि मैंने इससे पहले कभी भी kaftaan नहीं पहने हैं। ये मैंने फर्स्ट टाइम ही, मतलब मैं इसे आज पहनने वाली हूँ। और इस न्यू फ़ोन में भी ना आज ये makeup look मैं पहली बार कर रही हूँ, क्योंकि मैंने जब से ये न्यू फ़ोन लिया है तो इस कैमरा के साथ मैंने न्यू makeup look अभी तक नहीं किया था। तो मैंने सोचा चलिए आज मैं इस ब्लैक और गोल्डन कलर की kaftaan के साथ आज ये makeup look करने जा रही हूँ। फ्रेंड्स, वैसे ये पार्टी वेयर है, आप देख सकते हो। और ना ये बहुत ही ज़्यादा लूज था। I know ये थोड़े से लूज होते हैं, बट ये कुछ ज़्यादा ही लूज, और मैंने इसे थोड़ा सा अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंगली करवा लिया था, तो आप देख सकते हो। तो चलिए मैं फटाफट से ये लुक कर कर दिखाती हूँ और देखते हैं कि कैसा लगता है इस न्यू ड्रेस के साथ ये वाला लुक। फ्रेंड्स, वैसे तो आज का जो makeup look है ना, आप किसी भी ब्लैक और गोल्डन कलर के आउटफिट के साथ कर सकते हो। और गर्मी भी बहुत ज़्यादा है, sweat proof makeup करने वाली हूँ, वाटर प्रूफ makeup करने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो का अंत तक ज़रूर देखिएगा। और इसके लिंक तो मैं आपको नहीं दे पाऊंगी क्योंकि मैंने ये ऑनलाइन परचेज नहीं किया है। और ये काफ़ी सॉफ्ट है, इसका जो फैब्रिक है ना प्योर कॉटन में है, तो काफ़ी अच्छा कॉटन है ये, जैसा कि आप देख सकते हो। ये देखिए कॉटन में है और कुछ इस तरह से इसका लुक है। अब मैं पहनूंगी और फुल लुक भी आपको दिखाऊंगी। और सभी makeup प्रोडक्ट की परचेज लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, प्लीज आप एक बार चेक जरूर कर लीजिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, यदि आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं या कोई वीडियो और चैनल से रिलेटेड सजेशन देना चाहते हैं तो प्लीज़ ज़रूर दीजिएगा। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ भी आप मुझे अपने जो सजेशंस है वो मैसेज करके बता सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सभी सोशल मीडिया के लिंक मिल जाएंगे, फेसबुक, इंस्टाग्राम और मौज का भी। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं दोस्तों। गर्मियों में ना स्किन काफ़ी डल नज़र आती है, इसलिए makeup से पहले सबसे पहले टोनर ज़रूर लगाइएगा। और यहाँ पर मैं निया का टोनर लगा रही हूँ, काफ़ी अच्छा ग्रीन टी टोनर है। ये makeup को बांध कर रखता है, काफ़ी देर तक टिका कर रखता है और makeup को लॉन्ग लास्टिंग भी बनाता है और स्किन का जो पीएच लेवल होता है उसे बैलेंस करता है। तो इसलिए टोनर लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा। नेक्स्ट मैं यहाँ पर प्लम की मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ। ये जेल मॉइस्चराइज़र है, काफ़ी अच्छा है, लाइट वेट फार्मूला के साथ आता है। इसका अलग से रिव्यू भी मैंने अपने चैनल पर शेयर किया हुआ है फ्रेंड्स, और मुझे तो ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। ऑयली स्किन वालों के लिए भी अच्छा मॉइस्चराइज़र है। इसके बाद मैं यहाँ पर पर्पल की प्राइमर लगा रही हूँ। प्राइमर लगाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, यह आपके ओपन पोर्स को मिनिमाइज़ करता है और makeup के लिए आपको एक स्मूथ सा बेस मिल जाता है, इसलिए प्राइमर भी ज़रूर लगाइएगा। और प्राइमर भी आपके makeup को लॉन्ग लास्टिंग बनाता है, काफ़ी देर तक आपके makeup को टिका कर रखता है, तो इसलिए प्राइमर लगाना भी ज़रूरी होता है। ये ऑयली स्किन वालों के लिए भी अच्छा प्राइमर है। नेक्स्ट में यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने अपने डार्क स्पॉट हाइड करे हैं, कैसे किए हैं इसके लिए आपको शॉर्ट का वीडियो देखना होगा फ्रेंड्स। यहाँ पर N Y Bae orange corrector use कर रही हूँ, जहाँ भी मुझे पिगमेंटेशन है, डार्क सर्कल्स की प्रॉब्लम है थोड़ी बहुत, बहुत ज़्यादा डार्क सर्कल्स तो नहीं है लेकिन हाँ लिटिल बिट हैं, तो बस वहाँ पर मैं इसे लगा लूँगी। आप इसे डार्क स्पॉट्स पर भी लगा सकते हैं, ब्लैक स्पॉट्स पर लगा सकते हो और फिंगर की हेल्प से भी आप इसे ब्लेंड कर सकते हो या फिर ब्रश की हेल्प से भी ब्लेंड कर सकते हो। मैं यहाँ पर स्मॉल फ्लैट ब्रश की हेल्प से इसे ब्लेंड कर लूँगी इस तरीके से। बहुत क्विकली ब्लेंड हो जाती है, काफ़ी अच्छी स्टिक है ये। नेक्स्ट मैं यहाँ पर MAYBELLINE की लिप बाम लगा रही हूँ। ये लिप बाम ना बहुत अच्छी लगती है मुझे, नेचुरल पिंक कलर देती है आपके लिप्स पर। इसमें आपको कलर ऑप्शंस और भी मिल जाएंगे, प्लीज़ एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। इसके बाद मैं sugar की एज अ फेस फाउंडेशन ले रही हूँ फ्रेंड्स। ये फाउंडेशन बहुत ज़्यादा अच्छी है, ये स्टिक ना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है। वाटर प्रूफ फाउंडेशन है, थोड़ा कॉस्टली ज़रूर है लेकिन पैसा वसूल फाउंडेशन है। इसकी खुशबू मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। इसमें आपको और भी कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे, मतलब कि शेड्स इसमें आपको आपकी स्किन टोन के अकॉर्डिंगली और भी मिल जाएंगे। काफ़ी सारे शेड्स अवेलेबल हैं और ये इजीली ब्लेंड हो जाती है। Two in one foundation stick है। वन साइड आपको फाउंडेशन दिया गया है, वन साइड आपको ब्लेंडिंग के लिए ब्रश दिया गया है। ये ब्रश काफ़ी सॉफ्ट है, इसके ब्रिसल्स मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। अगर आपके फेस पर एक्ने या पिंपल की प्रॉब्लम है ना, तब भी मतलब अगर आप फाउंडेशन लगाते हैं तो ये ईजिली ब्लेंड कर देता है, चुभते नहीं हैं इसके ब्रिसल्स आपकी स्किन पर, काफ़ी सॉफ्ट हैं इस ब्रश के ब्रिसल्स। इस फाउंडेशन का फ्रेंड्स मैंने अलग से रिव्यू अपने चैनल पर शेयर किया हुआ है, प्लीज़ एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा वीडियो की प्लेलिस्ट को। अब मैं यहाँ पर ब्यूटी ब्लेंडर से भी अपने फाउंडेशन को और अच्छे से सेट कर लूँगी। इससे क्या होता है कि प्रोडक्ट कम वेस्ट होता है। पहले आप ब्रश की हेल्प से थोड़ा सा ब्लेंड कर लीजिए और इसके बाद ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अगर आप अपने फाउंडेशन को इस तरीके से ब्लेंड करते हैं ना फ्रेंड्स, तो आपका प्रोडक्ट जो है वेस्ट नहीं होता है। अब मैं यहाँ पर Me-On की Compact पाउडर से अपने फाउंडेशन को सेट कर लूँगी। ये करना बेहद ज़्यादा ज़रूरी होता है, इससे पसीना वगैरह भी नहीं आता है और फाउंडेशन जो है ना पसीने से निकलता नहीं है, तो इसलिए Compact पाउडर से फाउंडेशन को सेट ज़रूर कीजिएगा। नेक्स्ट मैं यहाँ पर मेकअप REVOLUTION पैलेट से लाइट ब्राउन कलर का शेड लूँगी और अपने फेस को कंटोर कर रही हूँ। फ्रेंड्स मैं भी ना अभी बस सीख ही रही हूँ, मैंने makeup में कोई भी कोर्स वगैरह नहीं किया है, कहीं से कोई क्लासेस नहीं ली है। आप हमेशा पूछते हैं क्या मैंने makeup सीखा है, तो जी नहीं, makeup मैंने कभी भी नहीं सीखा है, बस वीडियो में देख देख कर ही सीखा है जो कुछ सीखा है। अलग से कोई भी मैंने कोर्सेज वगैरह कुछ नहीं किया हुआ है makeup का। अब मैं यहाँ पर लाइट ब्राउन शेड लूँगी और स्मॉल फ्लैट ब्रश की हेल्प से अपने नोज़ को कंटोर कर रही हूँ इस तरीके से और हल्के हाथों से इसे ब्लेंड कर लेंगे। बस मैं भी सीख रही हूँ फ्रेंड्स और धीरे धीरे प्रैक्टिस करती रहूँगी तो सीख जाऊँगी। आप भी प्रैक्टिस करते रहिएगा, प्रैक्टिस से ही आपकी जो कला है ना, आप कोई भी काम करते हैं तो उसमें निखार आता है।
तो बस कॉम्पैक्ट पाउडर लगा लूँगी इस तरीके से, हल्का सा सेट कर लूँगी अपनी नोज़ को, यहाँ पर आप देख सकते हो। और जब इस तरीके से आप अपने कंटोर के साथ कॉम्पैक्ट पाउडर लगाते हैं ना, तो ये जो लाइंस बनती है ना काफ़ी शार्प दिखाती है आपके फेस को। मुझे बहुत अच्छा लगता है इस तरीके से करना। और ये देखिए काफ़ी अच्छी शेप मिल जाती है एक तरह से आपको फेस कंटोर करने से। अब मैं स्पूली की हेल्प से अपनी आईब्रोज़ को सेट कर रही हूँ। इसके बाद मैंने यहाँ पर makeup revolution eye shadow palette से डार्क ब्राउन कलर का शेड लिया है और अपनी आईब्रोज़ को मैं यहाँ पर फिल कर लूँगी। स्पूली की हेल्प से भी आईब्रोज़ को सेट ज़रूर कर लीजिए। इसके बाद मैं यहाँ पर पर्पल की कंसीलर ले रही हूँ। आप कोई सा भी कंसीलर ले सकते हो जो भी आपके पास मौजूद हो, और अपनी आईलिड पर अच्छे से लगा लूँगी स्मॉल फ्लैट ब्रश की हेल्प से। अपनी आईब्रोज़ को भी डिफाइन कर लूँगी इस तरीके से और अच्छे से इसे ब्लेंड कर लीजिए। अब कॉम्पैक्ट पाउडर की हेल्प से अपने कंसीलर को सेट कर लूँगी ताकि मेरे आई शेडो में कोई भी क्रीज लाइन वगैरह ना बने। नेक्स्ट मैं यहाँ पर Beauty Glazed eye shadow palette से ये डार्क पिंक कलर का शेड ले रही हूँ। ना तो ये रेड कलर है, ना ही ये बहुत ज़्यादा पिंक है, मतलब रेड और पिंक सा शेड है, बहुत ही ब्यूटीफुल है। आउटर we पर और क्रीज लाइन पर लगाते हुए अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। अब मैंने मेकअप REVOLUTION पैलेट से ना ब्लैक कलर की आई शेडो ली है और आउटर we पर लगाते हुए अच्छे से इसे मैं ब्लेंड कर लूँगी हल्के हाथों से। बहुत ज़्यादा प्रेशर दे के ब्लेंड मत कीजिएगा आई शेडो को, अच्छा नहीं दिखेगा, हल्के हाथों से ही ब्लेंड करना है। अब मैंने यहाँ पर कंसीलर ली है पर्पल की और अपनी सेंटर आई लिड और इनर कॉर्नर्स में मैं इस कंसीलर को लगा लूँगी। आउटर we तक नहीं लगाऊंगी इस कंसीलर को, बस इस तरीके से स्मॉल फ्लैट ब्रश की हेल्प से मैंने लगा लिया है। अब मैंने यहाँ पर मेकअप REVOLUTION पैलेट से ये गोल्डन शेड लिया है, शिमर शेड ले रही हूँ और जहाँ पर मैंने कंसीलर लगाया था ना फ्रेंड, बस ठीक उसी के ऊपर मैंने इसे लगा लिया है कंसीलर के ऊपर। आप चाहें तो फिंगर की हेल्प से भी शिमर आई शेडो को लगा सकते हैं। फिंगर की हेल्प से जब लगाते हैं तो काफ़ी पिगमेंटेड दिखता है आपका शेड। अब मैं थोड़ा सा इसे ब्लेंड कर लूँगी आउटर we पर और सेंटर आईलिड पर ताकि हार्श ना दिखे। नेक्स्ट मैं यहाँ पर गुड वाइब्स की काजल यूज़ कर रही हूँ। आज पहली बार मैं इस काजल को यूज़ कर रही हूँ। रिव्यू बहुत जल्दी शेयर कर दूँगी फ्रेंड्स मैं इस काजल का भी, और इसे काजल को मैं काजल की तरह ही लगाऊंगी, लाइनर की तरह नहीं। अब लोअर लैश लाइन पर काजल के ठीक नीचे मैंने थोड़े से ना मतलब ब्लैक आई शेडो को लिया है और थोड़ा सा ब्लैक आई शेडो लगा लिया है, हल्का सा उसे स्मच कर लूँगी। इसके बाद यहाँ पर मैंने पिंक आई शेडो भी लगाया था काजल के ठीक नीचे ही, लेकिन वो क्लिप मुझसे डिलीट हो गई फ्रेंड्स। अब मैं यहाँ पर MAYBELLINE की मस्कारा लगा रही हूँ। इस मस्कारा का रिव्यू भी फ्रेंड्स मैंने किया हुआ है अपने चैनल पर शेयर। आप वीडियो की प्लेलिस्ट देखेंगे ना फ्रेंड्स, आपको सभी वीडियोस मिल जाएंगे। नेक्स्ट मैं यहाँ पर एन वाई बे की मूस ब्लश लगा रही हूँ। ये ब्लश बहुत अच्छा है। पहले मैंने सोचा ब्यूटी ब्लेंडर से लग जाएगा, लेकिन ब्यूटी ब्लेंडर से तो ये आया ही नहीं। सोचा फिंगर की हेल्प से ही लगाते हैं भी अपने देसी तरीके से। तो ये देखिए काफ़ी पिगमेंटेड है ये भी और बहुत अच्छा ब्लश है गाइस, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। रिव्यू शेयर किया हुआ है, हाँ भाई हाँ। और फ्रेंड्स इस makeup look के साथ मैंने इंस्टाग्राम रील्स पर भी बहुत सारे वीडियोस शेयर किए हैं एक्टिंग और डांस के, तो प्लीज़ वहाँ भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट मैं यहाँ पर sugar की आईलाइनर लगा रही हूँ और ये sugar का आईलाइनर ना बहुत ज़्यादा अच्छा है फ्रेंड्स, मुझे तो अच्छा लगा है और रिव्यू मैंने शेयर कर दिया है इसका, तो ये देखिए। नेक्स्ट मैं यहाँ पर MAYBELLINE की हाइलाइटर लगा रही हूँ। हाइलाइटर ना गाइस मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, मतलब कहीं भी जाती हूँ ना मुझे ऐसा लगता है बस हाइलाइटर लगा लूँ तो बस हो गया makeup.
इसके बाद मैं यहाँ पर दो लिप शेड लगा रही हूँ माई ग्लैम की ये मैंने मरून शेड ली है और शुगर की लाइट पिंक कलर की लिपस्टिक ली है। ये दो शेड मिक्स कर कर आज मैं लिप शेड लगाने वाली हूँ। इसका वीडियो भी मैं शॉर्ट की वीडियो में डाल दूँगी फ्रेंड्स। तो सबसे पहले मैंने नीचे के लिप्स पर मैंने यहाँ पर मरून शेड लगाया, उसके बाद पिंक कलर का शेड लगाया है ऊपर के लिप्स पर। अब बस इस तरीके से आप इसे मतलब मिक्स कर लीजिए, ये देखिए। इसके बाद मैं एक बार और माई ग्लैम की ये मरून कलर की लिपस्टिक लगा रही हूँ, ये देखिए बहुत प्यारा शेड आता है फ्रेंड्स। क्योंकि मुझे ना ना तो पिंक शेड चाहिए था, ना मुझे मरून चाहिए था, ना मुझे रेड चाहिए था, मतलब बीच से का जो शेड होता है ना, ये देखिए कितना ब्यूटीफुल सा पिंक सा थोड़ा सा रेडिश सा कलर आ जाता है। मुझे ये कलर बहुत ज़्यादा पसंद है। आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स। यहाँ पर मैंने ब्लू हेवन की makeup फिक्सर से अपने makeup को फिक्स कर लिया है। ये है दोस्तों मेरा फाइनल लुक। आशा करती हूँ दोस्तों की वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपका आज का वीडियो कैसा लगा। फ्रेंड्स प्लीज़ इंस्टाग्राम पर भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा। ये ब्रेसलेट मैंने ऋषिकेश से लिया था और ये है मेरा कंप्लीट लुक। आपको कैसा लगा फ्रेंड्स तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैंने ब्लैक कलर की लेगिंग के साथ इस kaftaan को पहना है और इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा फ्रेंड्स। और एसेसरीज आप अपने हिसाब से भी वियर कर सकते हैं। मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.